सब्सक्राइब करिए Recipes With Riya को और मेरी वीडियो सबसे पहले पाने के लिए बेल आइकन दबाएँ।
हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? मैं हूं रिया और आपका स्वागत है Recipes With Riya में। आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूं Rice cutlets की रेसिपी। जब हम अपने घर में राइस बनाते हैं तो कभी-कभी हमारे राइस बच जाते हैं, तो उन्हीं Leftover rice से आज हम ये रेसिपी बनाने वाले हैं। और ये जो मैंने राइस कटलेट की रेसिपी बनाई है, इसे बनाने में बिल्कुल भी ज़्यादा समय नहीं लगता है, बहुत कम समय में बनती है और खाने में बहुत अच्छी लगती है। आप इन Cutlets को अपने बच्चों को टिफिन में भी दे सकते हैं। तो चलिए फिर इस राइस कटलेट की रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। लेकिन अगर आपको ये रेसिपी थोड़ी सी भी अच्छी लगे तो वीडियो के नीचे लाइक का बटन ज़रूर दबा दीजिएगा। इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स और फैमिली में शेयर कर दीजिएगा। और अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है या फिर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं।
सबसे पहले हम एक मिक्सिंग बोल लेंगे और इसमें लेंगे छः से सात उबले हुए आलू। इन आलूओं को हमें अच्छी तरह से मैश करना है। आलूओं को हमने अच्छी तरह से मैश कर लिया है। अब हम इसके अंदर डालेंगे एक कप के करीब उबले हुए चावल। तो यहाँ पर आप बचे हुए बासी चावलों का भी यूज़ कर सकते हैं या फिर आप ताज़ा चावल भी बनाकर यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। अब हम इसमें डालेंगे नमक स्वाद के अनुसार, आधी छोटी चम्मच के करीब रेड चिली फ्लेक्स। यहाँ मैं लाल मिर्च की जगह रेड चिली फ्लेक्स का यूज़ कर रही हूँ। Cutlets में चिली फ्लेक्स का स्वाद ज़्यादा अच्छा आता है। आधी छोटी चम्मच के करीब चाट का मसाला, वन फोर टी स्पून के करीब हल्दी का पाउडर, आधी छोटी चम्मच के करीब गरम मसाला, हरी मिर्च एक बारीक कटी हुई, बारीक कटा हुआ हरा धनिया। हम इन सब चीज़ों को मिलाकर भी Cutlets बना सकते हैं, लेकिन यहाँ मैं एक्स्ट्रा पंच देने के लिए थोड़ी सी वेजिटेबल्स ऐड कर रही हूँ। ये वेजिटेबल्स ऑप्शनल है, अगर आप नहीं डालना चाहें तो ना डालें, लेकिन इन सब वेजिटेबल्स से थोड़ा क्रंचीनेस आती है तो कटलेट ज़्यादा अच्छे लगते हैं। तो दो चम्मच के करीब बारीक कटा हुआ प्याज, दो चम्मच के करीब बारीक कटा शिमला मिर्च और दो चम्मच के करीब कद्दूकस किया हुआ गाजर यहाँ मैंने डाला है। आप इनकी जगह अपने मनपसंद की कोई भी वेजिटेबल ऐड कर सकते हैं, जैसे कि बीन्स, कॉर्न्स। सभी वेजिटेबल्स डालने के बाद हम इसे अच्छी तरह से मिलाएंगे। तो जिस तरह से हम आटा गूंथते हैं उस तरह से हम इसे मसलेंगे, जिससे कि चावल और आलू बहुत अच्छी तरह से मिक्स हो पाए। चावल बिल्कुल अलग-अलग नहीं रहना चाहिए। तो अच्छी तरह से इसे मिला देंगे। अच्छी तरह से इसको हम मिक्स करेंगे। इसके बाद हम इसके अंदर डालेंगे तीन से चार टेबल स्पून के करीब कॉर्नफ्लावर। तो यहाँ पर आप कॉर्नफ्लावर की जगह मैदा का यूज़ भी कर सकते हैं या फिर चावल के आटे का भी यूज़ कर सकते हैं। जो चीज़ आपके पास अवेलेबल हो आप यहाँ पर वो यूज़ कर सकते हैं। तो कॉर्नफ्लावर डालने के बाद इसे अच्छी तरह से मिला देंगे।
कॉर्नफ्लावर से कटलेट ज़्यादा क्रिस्पी बनकर आएंगे। तो जब हम अच्छे से इसे मिला देंगे तो इसके ऊपर हम एक बार अच्छे से ऑयल लगा देंगे, जिससे ये थोड़ा सा अभी स्टिकी हो रहा था तो इसे ऑयल से हम ग्रीस कर देंगे। अब हम कटलेट बनाना शुरू करते हैं। तो हाथों पे सबसे पहले ऑयल लगाएंगे, जिससे कि कटलेट बनाते समय वो हाथों पे चिपके नहीं। अब हम इसे कटलेट की शेप देंगे। तो आप जो शेप देना चाहें वैसा बना सकते हैं। आप इसे बॉल शेप में भी बना सकते हैं। तो यहाँ मैंने इसे फ्लैट कटलेट शेप दिया है। तो पहले इसे मैं अच्छे से राउंड कर लिया है, उसके बाद मैं इसे इस तरह से फ्लैट करूँगी। इसको फ्लैट करने के बाद जो हमारे कटलेट के एजेस होते हैं, यानी कि जो किनारे होते हैं, उसे हमें अच्छी तरह से चिकना बनाना है। तो आप किसी भी तरह का कोई भी कटलेट बनाएं तो इसके लिए ये बात बहुत ज़रूरी होती है कि उसके जो एजेस होते हैं, उसके किनारे जो होते हैं, आप उन्हें बहुत अच्छी तरह से चिकना बना लें, क्योंकि अगर कटलेट के किनारे चिकने नहीं होंगे तो उसमें बहुत जल्दी ऑयल चला जाएगा और वो फट भी सकते हैं। तो कटलेट को बहुत अच्छी तरह से हम चिकना बनाएंगे। तो ये देखिए हमारा कटलेट बनकर तैयार हो गया है। अब हम इन्हें फ्राई करेंगे। तो फ्राई करने के लिए मैंने ऑयल को मीडियम हाई फ्लेम पर गरम रखा है। तो मीडियम हाई फ्लेम पर हमारा ऑयल गर्म हो चुका है। तो अब हम इसमें एक एक करके अपने Cutlets डाल देंगे। अगर आप डीप फ्राई ना करना चाहें तो आप शैलो फ्राई मेथड का भी यूज़ कर सकते हैं इन्हें फ्राई करने के लिए। थोड़ी देर बाद इन्हें पलट देंगे, जिससे ये दोनों साइड से अच्छे से सिक पाएँ। दोनों ही साइड से गोल्डन ब्राउन होने तक हमें इन्हें फ्राई करना है। गैस का फ्लेम मीडियम हाई है। तो यहाँ हमारे Cutlets फ्राई होकर तैयार हैं, इन्हें निकाल लेंगे। Rice cutlets बनकर तैयार हैं। धनिए पुदीने की चटनी और टमाटो केचप के साथ आप इसे सर्व करें।